हेलो बच्चों, तो भैया आज हम आपके लिए जो है ये क्वेश्चन लेके आए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिक्स के क्वेश्चन है ये, ठीक है। फिजिक्स के टोटल ये ट्वेंटी नाइन, उनतीस क्वेश्चन है। क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ आंसर भी है। एक वीडियो क्वेश्चंस की है सिर्फ, एक आंसर्स की है। और जिसको pdf चाहिए वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो सकता है। बाकी इसके अलावा जो वीडियो देख के कर रहे हैं वो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही पांच पेज हम देंगे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के। मैथ्स और साइंस दोनों की बात कर रहा हूँ मैं, मैथ्स में भी जल्दी ही आएगी नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। तो और हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो आप प्ले स्टोर से, एस के अकेडमी, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं ये क्वेश्चंस। ये जो क्वेश्चंस हैं हमारे, पहला क्वेश्चन इसमें है commercial unit of electrical energy. और ये यूट्यूब पे दो चैनल है हमारे, एक तो एग्जाम टारगेट के नाम से है और एक Shri Krishna Academy के नाम से है, ठीक है। ध्यान रखना, दोनों को सब्सक्राइब कर लेना, दोनों पे चलती रहती हैं। एग्जाम टारगेट स्पेशल केमिस्ट्री के लिए है, वैसे तो फिजिक्स में भी बाकी आ जाती है, लेकिन केमिस्ट्री के लिए स्पेशल वीडियो मिलेंगे आपको वहाँ पे, ठीक है। Shri Krishna Academy पे केमिस्ट्री के लिए पुरानी मिल सकती है, नहीं अभी नहीं डाली गई है। केमिस्ट्री की मतलब ट्वेल्थ वाली केमिस्ट्री की नोट्स के साथ विद सॉल्यूशन, और भी बहुत सारी वीडियोज हैं वहाँ अच्छी अच्छी, ठीक है। उसको ना एक्चुअली क्या है कि वो थोड़ा सा सर्चिंग में कम आएगा, अभी लिंक डाल दूंगा मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इसको देख सकते हो, वहाँ जाके केमिस्ट्री ट्वेल्थ क्लास की। तो ये क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, commercial unit of electrical energy. Answer नहीं बताऊंगा यहाँ पे किसी का भी, सेकंड वीडियो में डालेंगे आंसर। वैसे पता है आपको, मैं बता ही देता हूँ, फिर भी बताए बिना रहा नहीं जा रहा है। किलो वाट आवर, ठीक है। और symbol of a wire joint आपको पता ही है, सभी के सॉल्यूशन मिलेंगे, डोंट वरी। अब क्वेश्चंस को ध्यान से देखें, pdf चाहिए तो आपको आप जो है टेलीग्राम पे डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ pdf मिल जाएगी आपको। उसके बाद on what factor does the resistance of a conductor depend, किस किस पे डिपेंड करता है। What are the advantages of connecting electrical devices in parallel with the battery instead of connecting them in series. अगला क्वेश्चन फिफ्थ है, find the power of a concave lens of focal length four metre. ये रेसिप्रोकल होता है, पता है आपको, वन बाई फोर करके आप निकाल सकते हो इसको। Write the sign convention set for reflection by spherical mirror. Sign convention तो आपको याद होना ही चाहिए, लेंस के लिए भी और मिरर के लिए भी। एक डायग्राम बनाना है आपने सेवन्थ क्वेश्चन में ह्यूमन आई का। उसके बाद name and state the rule to determine the direction of following. इनकी डायरेक्शन निकालने के लिए कौन सा रूल लगाया गया वो आपको पता होना चाहिए। एम एफ मतलब मैग्नेटिक फील्ड और सेकंड में एफ मतलब फोर्स, ठीक है। नीचे बीच परपेंडिकुलर टू एटी है, इसका मतलब ये है। दोनों क्वेश्चंस में एक में राइट हैंड थंब रूल आएगा, दूसरे में फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल आएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
अगला क्वेश्चन आपका नाइन्थ क्वेश्चन है, explain with the help of a label diagram for the distribution, ये sorry diagram the distribution of magnetic field due to current through a circular loop. ये आपका एनसीईआरटी बुक में है, सर्कुलर लूप वाला वायर को बेंड करके बनाया गया है। Why is it that if a current carrying coil has n turns, ये क्वेश्चन पूछा है, इसके अंदर ही क्वेश्चन डायग्राम के साथ एक क्वेश्चन ही पूछा है इसने, एन टर्न्स क्यों बढ़ जाते हैं एन टाइम करने पर, ये जो भी है, ठीक है। तो इसका जवाब आपको पूरा मिलेगा हम जो नेक्स्ट वीडियो डालेंगे, ठीक है। बहुत आसान तरीके से, शॉर्ट, ज़्यादा ना तो लेंथ ही, जितने में जितना मांगा है ना एग्जामिनर ने आपसे आंसर, उतना ही हम देंगे आपको, ठीक है। Name the substance which has the highest refractive index है यहाँ पे, ठीक है, ये खाली लिखा गया गलती से। उसके बाद अगला है explain why the planets do not twinkle, क्यों नहीं चमकते प्लैनेट्स, ठीक है। इसका भी आंसर बहुत छोटा है, बड़ी बड़ी उसमें बुक्स में बहुत बड़े बड़े आंसर दे रखे हैं, इतना बड़ा नहीं है उसमें, ठीक है। उसके बाद ट्वेल्थ क्वेश्चन है the far point of myopia person, ये भी क्वेश्चन है एक, ठीक है, बहुत आसान है, कैसे करेक्ट करेंगे इसको, नेचर क्या है, पावर क्या है। उसके बाद एक <clears throat> डायग्राम बनाना है आपने, जिसके अंदर दो वोल्ट की बैटरी ली जाएगी तीन, और बाकी रजिस्टेंस रजिस्टर जोड़ने हैं पाँच ओम, आठ ओम, बारह ओम की। तो ये फोर्टीन क्वेश्चन आ गया आपका। उसके बाद इसमें रजिस्टर जोड़ने हैं आपने, एक बार नौ ओम बनाना है रेजिस्टेंस को, एक बार चार ओम बनाना है, ठीक है। विद डायग्राम आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो अब नेक्स्ट जो है आपका अगला पेज, हम चलते हैं अगले पेज पर, पंद्रहवां जो क्वेश्चन है हमारा, देखिए पंद्रहवां क्वेश्चन आ गया आपका, the refractive index of water क्या है आपका पता पता होना चाहिए आपको, वन पॉइंट थ्री थ्री होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है what is type of it of if it has focal length of minus forty centimetre, किस टाइप का होगा ये आपको पता होना चाहिए। माइनस में किसकी होती है, कनकेव की होती है, कन्वेक्स की होती है, ये आपको पता होना चाहिए, आप खुद सर्च करना है इसको, ठीक है। वैसे आंसर में हम वीडियो में बताएँगे सारी चीज़ें, छोटी छोटी बातें बहुत ज़रूरी हैं याद रखने की। एक बात मैं आपको बता दूं, इससे मिलते जुलते पॉइंट जरूर आपको पता होना चाहिए, डायरेक्ट पॉइंट ना आए, शायद घुमा फिरा के दे दिया जाए आपके एग्जाम में। मैं दोनों ही बोर्ड की बात कर रहा हूँ, हरियाणा बोर्ड भी और सीबीएसई बोर्ड भी, ठीक है, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे ये। उसके बाद write the values of near point and far point of a normal human eye, ये भी आपको पता होना चाहिए। नियर पॉइंट तो 25 सेंटीमीटर होता है, फार पॉइंट सबका इन्फिनिटी होता है, किसी जिसकी आंखों की हेल्थ जैसी होती है उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद एक स्टूडेंट है, उसको डिफिकल्टी है ब्लैक बोर्ड पे देखने में, वो लास्ट में बैठा है बिल्कुल, तो कौन सी प्रॉब्लम होगी, कैसे ठीक की जाएगी, तो वो भी आपको आंसर उसमें मिल जाएगा। Explain why is the colour of clear sky blue, आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, उसका रीजन एक मेन रीजन था कि ब्लू कलर जो है स्कैटर हो जाता है, बाकी कलर नहीं होते, ठीक है, तो इसलिए ब्लू कलर हमारी आंखों तक पहुंच जाता है, बाकी नहीं पहुंच पाते इतनी आसानी से, तो इसलिए हमें ब्लू दिखाई देता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका आंसर जो आपको रिटर्न में मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में। An object 4.0 centimetre in size is placed at 25 सेंटीमीटर इसका जो है ये कनकेव मिरर की बात कर रखी है, तो ये भी न्यूमेरिकल है, सोल आपको मिल जाएगा उसमें। और इसके साथ साथ एक मैं अभी हमारी ऐसा है, आपको वैसे वीडियोज नहीं मिलेंगी चैनल पे, बहुत सारी पड़ी है वीडियोज़, आप प्लेलिस्ट ढूंढना, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी क्लास टेंथ के नाम से ऊपर ही, उसमें आपको मिल जाएगा सारा डाटा। क्लास टेंथ दो हज़ार तेईस चौबीस के नाम से मिलेगी, ठीक है, तो उसमें आपको ये वीडियो मिलेंगी। उसके बाद what is the highest and the lowest total resistance that can be secured by combination. तो हाईएस्ट रेजिस्टेंस कब बनता है सीरीज में, और लोएस्ट बनता है पैरेलल में। तो एक बार सीरीज में जोड़ दो, एक बार पैरेलल में जोड़ दो, दो पार्ट दे रखे हैं इसके, ठीक है। शायद 42 या 48 आएगा ऐसा कुछ सीरीज में, और वो आप देख लेना आंसर में। उसके बाद ये डिफाइन वन वोल्ट है, तो वन वोल्ट का पता ही होना चाहिए आपको, दो फॉर्मूले हैं वैसे वी के, V equal to I R, और एक होता है डब्ल्यू और क्यू की फॉर्म में, ठीक है। तो डब्ल्यू और क्यू की फॉर्म वाला लिख सकते हो आप, वो भी लिख सकते हो, दोनों लिख सकते हो आप इसके। उसके बाद पावर है लेंस की, यूनिट है, तो पावर पता ही है आपको लेंस की पावर क्या होती है, ठीक है, P is equal to one by F. तो आप इसमें सिंपल लिख सकते हैं the reciprocal of focal length is called power, ठीक है, इज नोन पावर, जो भी आपको इजी लगे उसमें मैंने वीडियो में बता रखा है पूरा कैसे लिखना है, कितने मार्क्स में क्या आपको मिलेगा उसमें जितना लिखोगे आप। उसकी यूनिट डायप्टर पता ही है आपको, ठीक है, और डायप्टर के साथ मीटर चलता है, ध्यान रखना, बहुत बच्चे गलती करते हैं सेंटीमीटर ले लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आ गया, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन थे हमारे टोटल, जल्दी खत्म होने वाले हैं। Why does the sky appear dark instead of blue to an astronaut? तो एस्ट्रोनॉट को डार्क क्यों दिखाई देता है? क्योंकि वहाँ कोई भी कलर स्कैटर नहीं हो पाता, क्योंकि एटमोस्फियर नहीं है वहाँ कोई, ठीक है। उसके बाद draw ray diagram of image formed by concave spherical mirror if object is placed between C and F. अगर सी एंड एफ के बीच में रखा है तो सी से पीछे बनेगा, बियॉन्ड सी, ठीक है। ये तो आपको पता ही है, रे डायग्राम जरूर होना चाहिए आपको, सारे के सारे रे डायग्राम बहुत ध्यान से कर लेना, ठीक है, इनमें से आएगा जरूर एक क्वेश्चन कंफर्म है। उसके बाद write laws of reflection of light, sorry write laws of refraction है, रिफ्लेक्शन नहीं है। और रिफ्लेक्शन के दो ही है रूल, उसमें भी दो ही थे, इसमें भी दो ही हैं, ध्यान से पढ़ लेना आप, वेट करें नेक्स्ट वीडियो का, जल्दी आपको मिलेगी, पर लिस्ट में ढूंढ लेना या डली चुकी होगी शायद जब तक आप इस वीडियो को देख रहे होगे। The near point of a hypermetropic eye is one metre, तो ये भी क्वेश्चन है, ये भी आपको वहाँ मिल जाएगा आराम से। इसमें आपने बताना है कि इस इफेक्ट को ठीक करने के लिए कैसे क्या किया जाए। ये डिसीज होती हैं शॉर्ट साइटनेस, लॉन्ग साइटनेस, ठीक है, इनको बोल देते हैं आप जो भी इसके अलग अलग ये नाम, हाइपरमेट्रोपिया, ठीक, ठीक है। अच्छा ये उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, एन इलेक्ट्रिक आयरन, एक आयरन है, ये 840 वोल्ट पावर है उसकी, मैक्सिमम है ये उसकी, मिनिमम उसके 360 है और वोल्टेज उसकी 220 वोल्ट है, ठीक है। अब ये कहता है कि कितना करंट पास होगा, कितना रेजिस्टेंस होगा जब हीटिंग इज मैक्सिमम होगी। ध्यान रखना बात, सिर्फ मैक्सिमम कंडीशन लेनी है आपने, उलझाने के लिए उसने मिनिमम दे दिया साथ में, ठीक है। तो स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चंस के अंदर अगर चेंज होके यहाँ मिनिमम आ जाता है तो सिर्फ आप मिनिमम लोगे 360, और मैक्सिमम बोला है तो आप 840 लोगे, पावर वाला फॉर्मूला लगेगा, P is equal to V I होता था ना, वहीं से आप फॉर्मूला निकाल लो, V is equal to P by I.
840 डिवाइड बाय 220 करोगे आप, आगे सॉल्यूशन हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसमें भी न्यूमेरिकल है, ठीक है। Placed perpendicular to the principal axis के कन्वेक्स लेंस दे रखा है आपको, फोकल लेंथ टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। माइनस प्लस का बहुत ध्यान रखना है, लेफ्ट में जितनी वैल्यू होंगी सारी माइनस में आएंगी, राइट में जितनी वैल्यू होंगी सारी प्लस में आएंगी। तो ये आपने जो है कंप्लीट 29 क्वेश्चन है जो आपने करने हैं, ठीक है। इनका सॉल्यूशन आपको नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा। प्ले लिस्ट में आप, मैं, मैं आपको बता चुका हूँ कि प्ले लिस्ट किस नाम से मिलेगी, क्लास टेंथ दो हज़ार तेईस चौबीस, ठीक है। इसमें आपको C B S E, H B S E दोनों बोर्ड की वीडियो मिलेंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, अच्छे से करना है। ये एक पेज आपको दिखा दिया मैंने, ऐसे ही चार पेज और आएंगे जिनमें सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, लगभग पच्चीस से तीस के आसपास हम उसमें क्वेश्चन देंगे, ठीक है। फिजिक्स के दो आएंगे, दो केमिस्ट्री के आएंगे, एक बायो का आएगा। बायो में हम जो है वो छोटे क्वेश्चन, इतनी ज़्यादा लेंथी स्टेटमेंट नहीं होती, बाकी होगी तो देख लेंगे, ठीक है। तो ध्यान से करें बच्चों, ऑल द बेस्ट आपके exams के लिए। खुश रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें।